नमस्कार, मैं हूँ Sanjay Sharma, आप देख रहे हैं 4 PM News Network. प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2014 में शपथ लेने के बाद कहा, बहनों और भाइयों, ना खाऊंगा और ना खाने दूंगा। कोई भी भ्रष्टाचारी होगा वो जेल जरूर जाएगा। अभी छत्तीसगढ़ में उन्होंने पूछा वहां के मुख्यमंत्री से कि जो आपने महादेव ऐप से 500 करोड़ रुपए से ज्यादा लिया है, उसमें से दिल्ली यानी कांग्रेस की सरकार की मुखिया तक कितना पहुंचा है। भ्रष्टाचार पर हमला करना मोदी जी की रणनीति का हिस्सा रहा है। ये बात अलग है कि भारतीय जनता पार्टी की वॉशिंग मशीन में बड़े से बड़े भ्रष्टाचारी आते हैं और धुलकर साफ हो जाते हैं। ताजा उदाहरण महाराष्ट्र का है, जहां उन्होंने अपने एनसीपी के नेता के लिए कहा था कि जिन्होंने सत्तर हजार करोड़ का घोटाला किया है, मैं उनको छोड़ूंगा नहीं, छाती पीट कर कहा था ये मोदी की गारंटी है, एक एक भ्रष्टाचारी जेल में जाएगा। और जब कहा मोदी जी ने, उसके 24 घंटे बाद उन्हीं साहब को जेल की जगह डिप्टी सीएम बना दिया गया। तो क्या है ये रणनीति? क्यों मोदी इस तरह का हमला कर रहे हैं? क्यों विपक्ष को बार-बार ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये सारे भ्रष्टाचारी हैं, सब करप्ट हैं, मैं ही ईमानदार हूं? इस विषय पर बात करने के लिए आज बहुत खास मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं, आप सब परिचित हैं उनसे। पत्रकारिता का और हिंदी साहित्य का एक बड़ा नाम, जिन्होंने 35 से ज्यादा पुस्तकें लिखी हैं। आप तमाम बड़े-बड़े टीवी चैनल में उनको देखते रहते हैं। उनकी स्पष्टवादिता, पत्रकारिता पे और सामाजिक और राजनीतिक मुद्दों पर उनकी बेबाक राय, क्योंकि बहुत अध्ययन करते हैं। ऐसे प्रोफेसर अभय कुमार दुबे आज हमारे साथ हैं, उनसे इस विषय पे बात करेंगे। अ, अभय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और मैंने ये गूढ़ विषय केवल आपसे बात करने के लिए इसलिए सोचा कि विषय पे आपसे ज्यादा अध्ययन कोई कर नहीं सकता, कोई बता नहीं सकता। अ, अभी हाल यहाँ से चर्चा शुरू करता हूँ कि छत्तीसगढ़ में उन्होंने कहा कि जो 500 करोड़ का घोटाला हुआ है, 500 करोड़ का भ्रष्टाचार हुआ है, उसमें से दिल्ली यानी कांग्रेस के गांधी परिवार की तरफ इशारा था, वहां कितना पहुंचा। ये कौन सी रणनीति का हिस्सा है कि अपने तो सारे भ्रष्टाचारी पाक साफ हो जाते हैं, लेकिन इस तरह के हमले कर रहे हैं मोदी जी। विपक्ष को क्या घेरने की ये कारगर रणनीति है और ये क्या कामयाब होगी?
देखिए, पिछले साढ़े नौ साल के शासनकाल में narendra modi को एक चीज के ऊपर बड़ा यकीन हो गया है, और वो ये है कि मैं जिसको भ्रष्ट कहूंगा और जनता उसी को भ्रष्ट मानेगी। और ये यकीन कर्नाटक, ताज्जुब की बात है, कर्नाटक चुनाव के नतीजे और हिमाचल प्रदेश चुनाव के नतीजे के बावजूद मोदी जी का ये यकीन जारी है। अगर उनकी पार्टी में कोई भ्रष्ट आ जाता है, फिर वो जनता उसको भ्रष्ट नहीं मानेगी। तो ये उनका यकीन है। अब देखिए, कर्नाटक चुनाव भारतीय जनता पार्टी भ्रष्टाचार के मुद्दे पर हारी, हिमाचल प्रदेश की सरकार के खिलाफ भी भ्रष्टाचार के बहुत इल्ज़ाम थे, जो कांग्रेस ने वहाँ लगाए और जनता ने एक तरह से देखा जाए तो वहाँ वहाँ की पराजय में।
हम्म।
दिल्ली महानगर पालिका का चुनाव जो हारी भारतीय जनता पार्टी, ये तो कहा जाता था कि भाजपा के एक एक पार्षद ने 100 करोड़ रुपए से कम नहीं कमाए। दिल्ली में मज़ाक चलता था कि जो पार्षद 100 करोड़ से कम कमाता है उसने क्या कमाया, वो तो आता ही नहीं है उसको कुछ करना। तो इस प्रकार का यहाँ मज़ाक चलता है। तो भाजपा तीन चुनाव लगातार भ्रष्टाचार के मुद्दे पर हार चुकी है। इसका मतलब यह है कि आम जनता मोदी जी के इस मोदी जी का ये जो दावा है कि वो जिसको भ्रष्ट कहेंगे वही भ्रष्ट होगा और वो जिसको भ्रष्ट नहीं कहेंगे उस पर भ्रष्टाचार का इल्ज़ाम नहीं चिपकेगा, जनता कम से कम इस चीज़ को नहीं मानती है। ये तीन ताजे प्रमाण इसको बताते हैं। लेकिन इसके बावजूद मोदी जी ने भ्रष्टाचार को मुद्दा बना रखा है। शायद उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि जो 2010, 11 और 12 या 11, 12 और 13 के बीच में भ्रष्टाचार विरोधी आंदोलन चला, उसका सबसे ज़्यादा लाभ जिन दो नेताओं को मिला उसमें एक थे अरविंद केजरीवाल और दूसरे थे narendra modi. इन दोनों नेताओं की राजनीति को उस मुद्दे के कारण बहुत बड़ा उछाल मिला। अरविंद केजरीवाल तो स्वयं उस आंदोलन को चलाने वालों में से चलाने वा, चलाने वाली प्रमुख हस्ती थे। तो मोदी जी इस आंदोलन को चलाने की प्रमुख हस्ती तो नहीं थे, लेकिन जो कांग्रेस के खिलाफ माहौल बना उसका लाभ सीधा सीधा मोदी जी ने उठाया। वो फ़सल पूरी जो बनी उस फ़सल को मोदी जी ने काटा। बहरहाल अब मोदी जी को लगता यह है कि अगर विपक्ष के तमाम नेताओं के ऊपर हम भ्रष्टाचार की कालिख पोत पाएँ और उसमें अब उनकी निजी साख और लोकप्रियता है उसका इस्तेमाल करके अगर हम उसको पोत पाएँ तो 2024 के चुनाव में चुनाव तक इनको पूरी तरीके से कटघरे में खड़ा कर दें। और इसकी प्रयोग स्थली उन्होंने छत्तीसगढ़ को बनाया। छत्तीसगढ़ में ये महादेव ऐप के सवाल पर उन्होंने सोचा कि इसको हम प्रयोगशाला बनाएँगे और देखते हैं इसका असर होता है कि नहीं होता। लेकिन मुझे डर है कि वहाँ पे मोदी जी की ये रणनीति काफ़ी मुँह के बल गिरने वाली है। उसका एक कारण है, देखिए अगर जिस नेता के खिलाफ कोई एंटी इनकम्बेंसी होती है, हवा चल रही होती है, उस वक्त अगर आप चुनाव के दौरान उस पर चुनाव के दौरान या उससे पहले भ्रष्टाचार का आरोप लगाएँ तो वो एंटी इनकम्बेंसी और ज़्यादा तीखी हो जाती है। लेकिन छत्तीसगढ़ में ये स्थिति है नहीं। छत्तीसगढ़ में लोग कांग्रेस सरकार से नाराज़ हो सकते हैं, खुश हो सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि कोई ऐसी हवा चल रही हो, लोग उस सरकार को उखाड़ फेंकने पे आमादा हों और परिवर्तन, जैसे मध्य प्रदेश में बिल्कुल परिवर्तन का माहौल है। टीवी का कोई भी पत्रकार जाता है, किसी से पूछता है तो वो लोग कहता है इस बार तो परिवर्तन होगा। तो ऐसा माहौल कोई छत्तीसगढ़ में नहीं है। हर सरकार के खिलाफ कुछ एंटी कुछ नाराज़गी होती है, वो वहाँ भी हो सकती है। तो ये वो अगर अगर भाजपा ने यही मुद्दा महादेव ऐप वाला छह महीने पहले उठाया होता, इस तरह कर्नाटक में लगातार कांग्रेस ने एक लंबा माहौल बनाया और वो चालीस चालीस प्रतिशत की सरकार वाला नारा लगाया और वो नारा जनता तक पहुँचा भी।
हम्म।
ऐसा कुछ भाजपा ने नहीं किया। चुनाव के ठीक पहले आप ये ऐसा मुद्दा लेके आते हैं, एक बिल्कुल संदिग्ध शक्ल सूरत का आदमी, उसको दुबई से उसका एक वीडियो जारी किया जाता है, वो कहता है हमने तो 508 करोड़ दिए। 508 करोड़ देने की जिस नेता, जिस व्यक्ति में हैसियत होती है, वो किसी के ज़रिए नहीं मुख्यमंत्री से मिलता, उसको देख कर लगता है उसकी पाँच हज़ार रुपए देने की हैसियत नहीं है। तो ये तो स्थिति है उसकी। तो ये ये कोशिश वो कर रहे हैं उसको करने की, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये कोशिश उनकी वहाँ परवान चढ़ने वाली है।
अभय जी, महाराष्ट्र में डिप्टी सीएम साहब के लिए बड़े-बड़े नारे लगे। प्रधानमंत्री जी ने मंच पे कहा चक्की पीसिंग चक्की पीसिंग का नारा हमने सुना और 24 घंटे बाद उनको डिप्टी सीएम बना दिया गया। इस तरह के तमाम नेता हैं। बंगाल का आपको याद होगा, बंगाल का शेयर मार्केट का और वो चिट फंड का, जितने बड़े-बड़े मुखिया थे सब बीजेपी में शान बढ़ा रहे हैं। एक लंबी फहरिस्त है। असम के मुख्यमंत्री के खिलाफ कितने गंभीर गंभीर आरोप थे, वो भारतीय जनता पार्टी में आ गए। तो अगर भारतीय जनता पार्टी भ्रष्टाचार का मुद्दा बनाना चाहती है तो उसको डर नहीं लगता कि कांग्रेस एक दिन पूरी बुकलेट जारी कर देगी कि देश के ये ये बड़े-बड़े नाम थे जिन पर खुद भारतीय जनता पार्टी ने हजारों करोड़ के घोटाले के आरोप लगाए थे और वो सब भारतीय जनता पार्टी की शान बढ़ा रहे हैं। तो कांग्रेस भी तो एक बुकलेट जारी कर सकती है कि भाजपा की वॉशिंग मशीन जिसमें इतने इतने लोग हैं, तो ये मुद्दा बन कैसे पाएगा?
नहीं, मुझे तो ताज्जुब इस बात का है कि कांग्रेस ने अभी तक ये बुकलेट जारी क्यों नहीं की। मुझे तो लगता है कि हम लोगों का प्रोग्राम अगर कांग्रेस के नेता देख रहे हैं तो उनको इसको एक मशवरे के तौर पर लेना चाहिए, एक सुझाव के तौर पर लेना चाहिए और उन्हें चाहिए कि भ्रष्टाचार के सवाल के ऊपर भाजपा में कितने भ्रष्टाचारी हैं, जो मूल भाजपा के हैं या बाहर से आए हुए लोग हैं, उनके उनके खिलाफ एक बुकलेट वो जारी करें।
हम्म।
इससे जनता में एक बहुत दूसरे किस्म का संदेश जाएगा। और इनको अच्छा, दूसरी एक और खास बात है, आप इस बात को देखिए कि जो करप्शन का प्रश्न है, है उसको narendra modi बहुत सिलेक्टिवली उठाते हैं,
हम्म।
सिलेक्टिवली उठाते हैं और फिर उनको बार-बार ये लगता है कि चूंकि मैं, मैं, मैं लोकप्रिय हूं, मेरी साख बहुत है, तो मैं जो मेरे ऊपर कोई भ्रष्टाचार का इल्जाम नहीं है। देखिए, बहुत सारे नेता ऐसे होते हैं जिनके ऊपर भ्रष्टाचार का इल्जाम ना हो, लेकिन उनकी सरकार के ऊपर होता है, तो वो सरकारें उनकी सरकारें उनकी बहुत बुरी तरीके से चुनाव में मात खाती हैं। आप हरियाणा में देखिए, मनोहर लाल खट्टर के ऊपर निजी तौर पर कोई भ्रष्टाचार का इल्जाम नहीं, लेकिन पिछली बार भाजपा उनके नेतृत्व में बहुमत नहीं जीत पाई। मनमोहन सिंह के खिलाफ भ्रष्टाचार का कोई निजी इल्जाम नहीं था, लेकिन कांग्रेस सरकार के खिलाफ एक माहौल बन गया था। बाद में बहुत सी बातें उसकी गलत साबित हुई, ये अलग बात है, उसका एक माहौल बन गया था। मुझे लगता यह है कि भारतीय जनता पार्टी इस मुद्दे पर काफी बड़ी मात खाने वाली है।
मुझे कोई ऐसा कोई ऐसा चांस नहीं दिखाई देता, कोई ऐसा मौका नहीं दिखाई देता जिसमें भारतीय जनता पार्टी इस मुद्दे पर जनता के वोटरों को अपनी ओर खींच पाए।
अभय जी
मैं ये नहीं कह रहा हूँ narendra modi को 2024 के चुनाव में वोट नहीं मिलेंगे, उनको बहुत वोट मिलेंगे, उनकी लोकप्रियता में अभी ऐसी कोई गिरावट नहीं लक्षित की गई है, लेकिन वो वोट मिलेंगे तो दूसरी वजहों से मिलेंगे, इस वजह से नहीं वोट मिलने वाले।
अभय जी, हाँ, uttar pradesh का मैं दो उदाहरण आपको देना चाहता हूँ। uttar pradesh में दो बड़े एक्सप्रेसवे बने, एक पूर्वांचल एक्सप्रेसवे बना, सैकड़ों करोड़ का, हजारों करोड़ का था, एक बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे बना। दोनों का उद्घाटन प्रधानमंत्री ने किया। दोनों के उद्घाटन से पहले तमाम उसमें भ्रष्टाचार की कहानियाँ सामने आई। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का ठेका कई कई बार कैंसिल किया गया, उसका साइज बदला गया और तमाम उसमें भ्रष्टाचार की ऐसी दागी कंपनियाँ आई जो बाद में भाग गईं। प्रधानमंत्री जी ने उद्घाटन किया दोनों एक्सप्रेसवे का, बड़े uttar pradesh के बहुत बड़े प्रोजेक्ट थे। और प्रधानमंत्री के उद्घाटन के करने के एक महीने के अंदर दोनों एक्सप्रेसवे धंस गए।
हम्म।
तो अब प्रधानमंत्री देश के सबसे बड़े राज्य में कैसे भ्रष्टाचार की बात करेंगे कि दो एक्सप्रेसवे बना रहे हैं, एक महीने के अंदर दोनों धंस जा रहे हैं, और ऐसी तमाम जगह से खबरें आती हैं, तो फिर ऐसे मुद्दों पे घिरेंगे नहीं क्या वो?
नहीं, सब नहीं, मैं आपकी बात से पूरी तरह सहमत हूँ संजय जी, वो घेरेंगे तो लेकिन उन्हें घेरेगा कौन?
हाँ, ये बात।
उन्हें हम और आप नहीं घेरेंगे, हम और आप तो चर्चा कर सकते हैं, सार्वजनिक जीवन में अपना योगदान देते हैं अपनी बात कह के, उनको घेरने का काम विपक्ष का है।
हम्म।
मैं अपने आप से भी सवाल पूछता हूँ और आपके सामने भी सवाल रखता हूँ और विपक्ष के सामने भी सवाल रखता हूँ, विपक्ष ये काम योजनाबद्ध तरीके से क्यों नहीं करता? अब आपने सुझाव दिया कि भाई कांग्रेस पे बुकलेट जारी कर सकती है, ये एक सुझाव तो हम लोगों से पहले कांग्रेस के नेताओं के दिमाग में आना चाहिए।
ठीक बात।
या मान लीजिए तो Akhilesh Yadav के दिमाग में सुझाव पहले आना चाहिए कि भाई ये आ, ये एक्सप्रेसवे के मसले को हम उठाएँ और इतना इसके ऊपर शोरगुल करें, इतना राजनीतिक कोलाहल करें कि जनता के दिमाग में, देखिए अभी 2000 uttar pradesh विधानसभा का चुनाव दूर है, करीब छह महीने लोकसभा चुनाव में है।
एक्सप्रेसवे।
अगर इन मुद्दों को कस के उठाया जाए, इन मुद्दों के ऊपर प्रकाशन किए जाएँ, उनके पार्टी प्रवक्ता लगातार इस मुद्दे पर बोलें, कुछ धरना प्रदर्शन हो, पुलिस की कोई लाठी वाठी चले, कुछ आँसू गैस हो, कुछ हो मतलब, तब तो कोई बात बनती है। तो ये ये विपक्ष जो है इस काम को जितनी तत्परता के साथ में, जितनी आक्रामकता के साथ करना चाहिए वो नहीं करता। ये मुद्दे तो बहुत दिनों से हवा में हैं, सब लोग इनके बारे में जानते हैं, आप पहले भी इन मुद्दों को उठा चुके हैं, हम लोग भी इन मुद्दों के बारे में चर्चा कर चुके हैं, लेकिन विपक्ष इन मुद्दों को पकड़ नहीं रहा है।
हाँ, ठीक कह रहे हैं अ अभय जी, बल्कि मुझे तो याद आ रहा है कि दिल्ली में एक सड़क बनी, द्वारका में, जिसको सोने की सड़क कहा गया, गडकरी जी के दिवाग विभाग का मामला था, कैग की रिपोर्ट सामने कैग की रिपोर्ट सामने आई।
जी।
तो जब दिल्ली के अंदर ऐसे करोड़ों, सैकड़ों करोड़ की सोने की सड़क बन रही है, तो इस तरह के भ्रष्टाचार के मुद्दे तो ज़ाहिर है विपक्ष को उठाने चाहिए।
जी।
लेकिन एक बड़ा सवाल ये है
सीएजी की इतनी रिपोर्ट मैं बता रहा हूँ, सीएजी, मैं सीएजी के कई अफसरों को जानता हूँ, उनसे मेरी चर्चा होती है। सीएजी के पास इतनी रिपोर्ट्स हैं सरकार के भ्रष्टाचार और सरकार की आर्थिक अनियमितताओं के सवाल पर, जो सिक्काबंद हैं, उसके अंदर तथ्यों की भरमार है। उन चीजों को निकाल के सामने लाएँ। भ्रष्टाचार के सवाल पर मोदी सरकार के खिलाफ और भाजपा सरकारों के खिलाफ एक श्वेत पत्र जारी करें। देखिए, अदानी और मोदी का संबंध क्या है? वो भी भ्रष्टाचार का मामला है।
बिल्कुल ठीक बात।
वो भ्रष्टाचार के वो भ्रष्टाचार का बहुत बड़ा मामला है। तो आप उस सवाल को उठाते तो हैं, लेकिन जनता समझ नहीं पाती है कि भाई ये चक्कर है, ये, ये संबंध है किस तरह का। ये कोई ऐसा मसला नहीं है जिसमें किसी ने किसी को रिश्वत दी हो, किसी ने किसी ने कमीशन दिया हो, ऐसा मामला नहीं है।
हाँ, आम आदमी को आ हुँ।
ये जो क्रोनी कैपिटलिज्म का मामला है।
हुँ, आम आद आम आदमी को समझ ही नहीं आता कि सेबी क्या है, शेयर क्या है, अडानी के पास कहाँ से सेबी से पैसा
जी। हाँ, ये बहुत कॉम्प्लेक्स जटिल मसला है। इस मसले को सरल भाषा में सस्टेन्ड कैंपेन चलानी पड़ेगी, लगातार कैंपेन चलानी पड़ेगी। आप ध्यान कीजिए, जो बोफर्स कैंपेन चलाई गई थी, जिसमें कांग्रेस, जिसने कांग्रेस को बहुमत पाने से रोक दिया, राजीव गांधी की सरकार को, वो तमाम विपक्ष के नेताओं ने, उसमें मीडिया ने भी सहयोग दिया था, बहुत ही जबरदस्त कैंपेन चलाई थी बहुत लंबे अरसे तक।
हुँ। हुँ। हुँ।
उसमें स्थिति होती थी कि जॉर्ज फर्नांडिस यूरोप जा रहे हैं, वो वहाँ से वहाँ गए, इसकी भी खबर छपती थी।
हुँ।
वहाँ जाके वो पता लगा रहे हैं, स्वीडन जा रहे हैं, वगैरह बहुत होता था।
हाँ।
और यूरोप से ही, स्वीडन से ही वो तमाम नए-नए मुद्दे निकल के आते थे, जिनसे उस कैंपेन को दोबारा पानी मिलता था।
हुँ। हुँ।
अभी क्या, चाहे राफेल का मामला हो, चाहे अदानी का वाला मसला हो, कोई मसला हो, उसके ऊपर विपक्ष ने अभी कोई योजनाबद्ध यो, योजनाबद्ध मुहिम नहीं चलाई है। और अगर वो चलाएगी तो भाजपा बहुत सांसद में पड़ेगी, भाजपा को बगलों बग, बगले झांकना पड़ेगा। आपने अजित पवार का सवाल उठाया, जब भी हम लोग, या हेमंत बिस्वा शर्मा का सवाल है या राणे का सवाल है, जब भी हम लोग इन सवालों को उठाते हैं तो भाजपा के नेता और भाजपा के समर्थक बगले झांकने लगते हैं।
हुँ।
फिर वो कहने लगते हैं कि ये तो मसला महाराष्ट्र स्पेसिफिक है, इसका 2024 के इलेक्शन में असर नहीं होगा।
हुँ। हुँ।
वो वाला मसला असम स्पेसिफिक है, इसका 2024 के चुनाव में असर नहीं होगा। तो 2000, ये बात उनकी कुछ कुछ सही भी है। 2024 के चुनाव को इस मसले से प्रभावित करने के लिए भ्रष्टाचार के मुद्दे का जो केंद्रीय महत्व है, उसको प्रतिष्ठ, उसको स्थापित करने वाले इश्यूज उठाने पड़ेंगे।
हाँ, ये बात तो सही है, ये मुद्दे तो विपक्ष को उठाने ही पड़ेंगे। लेकिन एक बात और है कि प्रधानमंत्री जी को घेरने के लिए चूँकि सबसे बड़ा चेहरा भारतीय जनता पार्टी का वही है, तो उनको घेरने के लिए विपक्ष के पास इसके अलावा कोई दूसरा हथियार है जिसके मुद्दे पर प्रधानमंत्री को घेरा जा सके?
प्रधानमंत्री को एक तो चीन के मुद्दे पे घेरा जा सकता है,
हाँ।
वो बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा है। उस मुद्दे पे अभी तक ठीक से राजनीति नहीं हुई है, सिर्फ rahul gandhi ने कुछ वक्तव्य दिए हैं।
हाँ।
rahul gandhi ने दरअसल ऐसे कई वक्तव्य दिए हैं जो कि इस तरह इशारा करते हैं कि मोदी की मोदी के खिलाफ क्या रणनीति है।
हुँ।
चीन के मसले पर प्रधानमंत्री पूरी तरह फ्लॉप है और भारत का हाथ चीन की चट्टान के नीचे दबा हुआ है। भारत बहुत दिनों से कोशिश, डोकलाम के जमाने से कोशिश कर रहा है, लेकिन वो हाथ उसमें से नहीं निकाल पा रहा है। भारत की जो सशस्त्र सेनाएं हैं उनका उनका चीन ने अपमान किया है। चीन ने जितना इंफ्रास्ट्रक्चर लद्दाख में और दूसरी जगहों पर बना लिया है, केवल उसकी ही खबर ठीक से प्रसारित कर दी जाए कि चीन किस तरीके से सलामी स्लाइसिंग की जो उसकी रणनीति है उसके जरिए भारतीय जमीन दाब रहा है और ये सरकार कुछ भी नहीं कर पा रही है, उसी से बहुत हंगामा मच जाएगा। और जो देशभक्ति की भावना उन्होंने 2019 में भड़काई थी, वो देशभक्ति की भावना इनके खिलाफ चली जाएगी। इसके ऊपर भी सिवा कुछ कुछ उछलते हुए आरोप लगाने के अलावा जितनी मजबूती के साथ इस चीज का प्रचार करना चाहिए, अब चीन के मसले पर भी जानकारी देनी पड़ेगी, वो भी जटिल मामला है। ऐसा नहीं है कि चीन की फौजें घुसाई हैं और भारत से उस पर लड़ाई हो रही है। तो और दूसरे एक और बात ध्यान रखने की है कि अभी तक भाजपा को बालाकोट स्ट्राइक जैसा कोई मुद्दा नहीं मिला है, जो पुलवामा के हमले के कारण मिल गया था पिछली बार। भाजपा ऐसे मुद्दे की तलाश में है। जिस दिन उसे वो मुद्दा मिल जाएगा उस दिन ये भ्रष्टाचार वगैरह वाली चीजों को वो थोड़ा सा बैक बर्नर पर डाल देगी। अभी भी मोदी वगैरह ऐसा कोई मुद्दा तलाश में है जिससे देशभक्ति का तूफान ला सके वो अपने पक्ष में। भाई पिछली बार लोग बार बार पूछते हैं मुझसे कि rahul gandhi ने जो गारंटी दी थी उस पर लोगों ने यकीन नहीं किया, narendra modi ने गारंटी दी थी उस पर यकीन किया, जबकि rahul gandhi की गारंटी जो थी वो बहुत बड़ी थी narendra modi के मुकाबले। उस पर यकीन इसलिए नहीं किया कि देशभक्ति का तूफान आ गया था। अगर साधारण परिस्थिति होती तो राहुल गांधी, लोग rahul gandhi की गारंटी पे दूसरी दृष्टि से सोचते।
हुँ। सही बात है, पुलवामा हो गया तो चीन वाले मामले में तो मैं अभय जी अ, बहुत लद्दाख के बहुत दूरवर्ती इलाके तक खुद गया था देखने के लिए और उसके बाद में मैं आपको बहुत मज़ेदार बात बताऊँ कि हमने YouTube पे केवल एक वीडियो डाला था कि चीन का कौन-सा हिस्सा है जहाँ तक चीनी से अ, सेना आई है।
हम्म, हम्म, हम्म,
अ, ये कोई सेना के बारे में अगर कोई सवाल करेंगे तो तुरंत ये लोग जोड़ देते हैं, ये तो राष्ट्रभक्त नहीं है, ये तो दुश्मन है। हाँ, हमने एक वीडियो बनाया था, हमने उसमें सवाल किए थे कि चीन से हमारा लगातार व्यापार क्यों बढ़ता चला गया है पिछले कुछ सालों में, हम उनको सामान दे कम रहे हैं, उनसे ले ज़्यादा रहे हैं। ये मुद्दा ऐसा था जो साधारण आदमी को समझ में आ सकता था। हमने उस वीडियो में केवल वो हिस्सा दिखाया था कि जहाँ तक चीनी सेना अतिक्रमण कर रही है। आपको अभय जी जानकर और हमारे दर्शकों को जानकर बड़ी हैरानी होगी, अ, अनुराग ठाकुर जी ने, केंद्रीय मंत्री जी ने अ, YouTube को चिट्ठी लिखी, उसमें हमारे चैनल का नाम था और चीन के उस वीडियो का जिक्र था कि साहब ये देखिए यार, ये राष्ट्र विरोधी चैनल है और इसको तत्काल बंद कर दिया जाए, कर दिया।
हम्म,
तो आप जो कह रहे हैं ना चीन का मामला इतना सेंसिटिव है, मेरे एक वीडियो पे केंद्रीय मंत्री चिट्ठी लिख रहा है YouTube को कि साहब हमारा चैनल बंद कर दिया जाए, हम राष्ट्र के विरोध में बात कर रहे हैं।
हम्म,
अब अब ये
देखिए, विपक्ष को, आपकी बात सही है, मुझे वो घटना पता है। विपक्ष को असल में ये दिखाना होगा कि चीन के मसले को उठाना कोई जो हमारी रक्षा सेनाएँ हैं उनके खिलाफ बोलना नहीं है।
हम्म,
इस, इसको स्पष्ट करना होगा। बीजेपी इन दोनों में घालमेल कर देती है, है?
हम्म।
जब ये कहा जाता है कि भाई डोकलाम में भारतीय सैनिक कितने घायल हुए वगैरह, तो बीजेपी प्रचार करती है कि ये लोग कह रहे हैं कि चीनी सैनिक भारतीय सैनिकों को पीट रहे हैं, भारतीय सैनिकों को बदनाम कर रहे हैं, उनका मनोबल कम कमजोर किया जा रहा है। ये सब जो हथकंडे हैं प्रचार के, इनको तभी नाकाम किया जा सकता है जबकि लगातार विपक्ष की तरफ से इस मुद्दे को उठाया जाए। देखिए, अभी समय है, अभी भी सात महीने का समय है हम लोगों के पास, विपक्ष के पास। जो जो असंतुलन हो गया है भारतीय राजनीति, भारतीय राजनीति में एक असंतुलन हो गया है। भारतीय जनता पार्टी का प्रभुत्व जितना बड़ा है, यानी भारतीय जनता पार्टी एक राष्ट्रीय, पूरे देश में उसका प्रभाव नहीं है, दक्षिण भारत के बहुत बड़े इलाके में उसका प्रभाव नहीं है। जो उत्तर पूर्व है, उत्तर पूर्व में कांग्रेस से आए हुए सारे लोग ही भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में हैं। भारतीय जनता पार्टी के पास अपनी आरएसएस द्वारा प्रशिक्षित शक्तियां उत्तर पूर्व में भी नहीं है। तो भारतीय जनता पार्टी मुख्य तौर पर उत्तर भारत, पश्चिम भारत और मध्य भारत की पार्टी है। दो बहुत बड़े इलाके, पूर्व और दक्षिण जो है, धुर पूर्व और दक्षिण जो है, वो भाजपा, वहां भाजपा का प्रभाव बहुत कम है। जरा सा भाजपा चूकेगी तो उत्तर पूर्व में भी मणिपुर की घटना के बाद उसका लगने लगा है कि उत्तर पूर्व की राजनीति भी बड़ी विपरीत दृष्टि से प्रभावित होने वाली है। तो ये विपक्ष इन चीजों को, इन चीजों पर ध्यान नहीं देता है और जिस तरह से योजनाबद्ध तरीके से भाजपा का मुकाबला करना चाहिए, उसमें मुझे बड़ी कमी दिखाई देती
अभय जी, मुझे याद आ रहा है कि जिन मुद्दों पर केंद्र सरकार को घेरा था भाजपा ने जब वो विपक्ष में हुआ करती थी, टू जी स्कैम, कोयला स्कैम, वो सारे सारे दूरसंचार में घोटाले, वो सारे सारे गायब हो गए, कहीं पता चला कि वो थे ही नहीं, घोटाले ही नहीं थे।
है। दस साल हो गए, इन्होंने किस घोटाले में सजा कर दी?
तो ये बात
इनसे सवाल ये पूछा जाना चाहिए कि भाई 2014 का चुनाव जिन घोटालों के नाम पे जीता गया था और आज भी टू जी थ्री जी भाजपा के प्रवक्ता टू जी थ्री जी वगैरह बोलते हैं, तो इनसे पूछा जाना चाहिए कि दस साल से आप केंद्र में सत्ता में हैं और आपको, आप पूर्ण बहुमत की आपकी सरकार है, कौन से घोटाले पे आपने किस नेता को सजा दी, किसको कटघरे में खड़ा किया गया?
हम्म।
कुछ भी तो नहीं हुआ। इसका सीधा मतलब था कि वो सारे आरोप जो थे वो कमोबेश खोखले थे।
ये बात ये बात विपक्ष ना आपको आपकी बात सही है, पैकेजिंग नहीं कर पा रहा। मतलब जिस तरह से मोदी जी मोदी जी जिस तरह से बीजेपी पैकेज
नहीं, बिल्कुल नहीं कर पा रहा था। देखिए, मैं बार बार कहता हूं, मोदी जी के खिलाफ मुद्दों की कमी नहीं है, भाजपा सरकार के खिलाफ मुद्दों की कमी नहीं है। विपक्ष को अभी ये तय करना बाकी है कि कौन से मुद्दे को वो लोगों के लोगों के सामने पेश करेगा।
किस मुद्दे को रेखांकित करेगा, लोगों को दिखाएगा। ये चीज़ विपक्ष नहीं कर पा रहा है और विपक्ष ये नहीं करेगा तो मोदी जी अपनी सरकार के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी होने के बावजूद पतली गली से निकल जाएँगे।
हाँ, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैं तो एक दिन स्टडी कर रहा था जब चीन का वीडियो के लिए उन्होंने चिट्ठी लिखी तो मैंने देखा कि सरदार पटेल की प्रतिमा लगी है, बनी है अ, अहमदाबाद में, उसमें भी चीन का बहुत बड़ा योगदान है। मेट्रो के ठेके चीन को, तो भारत के बड़े-बड़े ठेके भी चीन को दिए जा गए हैं, दिए जा रहे हैं।
हुँ।
व्यापार बंद नहीं है, लेकिन हाँ, ये बात आपकी ठीक है कि ये बात तो विपक्ष की है, विपक्ष को करना है।
हुँ।
प्रधानमंत्री जी को डर नहीं लगता कि जब उनकी सरकार के मंत्री स्टेट के छोड़ दीजिए कि सेंटर के मिनिस्टर, गडकरी और बाकी विभागों में भ्रष्टाचार की खबरें सामने आ रही हैं। एक केंद्रीय मंत्री के बेटे का 500-400 करोड़ की डीलिंग के 2-2 3-3 वीडियो सामने आ चुके हैं, वायरल हो रहे हैं कि एक अ, सेंट्रल मिनिस्टर का बेटा 5-500 करोड़ रुपए की डील कर रहा है, वीडियो क सामने आ गए हैं। तो क्या ये घोटाले डराते नहीं है कि उनकी नाक के नीचे उनके मंत्री इस तरह 5-500 करोड़ के मंत्री के बेटे रिश्वत ले रहे हैं, तो ये सब चीज़ें उनको डराती नहीं है?
मोदी मैं कई बार इस बात को कह चुका हूँ और बार-बार मैं एक बात दोहराता हूँ तो मुझे लगता है कि मेरे श्रोता कहेंगे कि भाई एक ही बात बार-बार बोलता रहता है। देखिए मोदी जी का ये सौभाग्य है कि वो एक ऐसे ज़माने में उनको सत्ता प्राप्त हुई है, जब उनके मुकाबले खड़ी हुई पार्टियाँ उनका विरोध करने में सक्षम नहीं दिखाई देती। मोदी जी को विपक्ष अपनी खूबियों पे खूबियों से ज़्यादा विपक्ष की कमजोरियों पे ज़्यादा विश्वास है। तो इस तरह से मैं मानता हूँ कि भाजपा की सत्ता एक तरह की नेगेटिव पावर है, एक नकारात्मक सत्ता है, जो अपनी खूबियों की बजाय विपक्ष की कमजोरियों पर ज़्यादा भरोसा करती है। उसको हमेशा बच निकलने का मौका विपक्ष दे देता है। अब देखिए, मैं तो मानता हूँ 2022 का uttar pradesh का चुनाव है, अगर उसमें से mayawati की भूमिका आप निकाल लीजिए उसके अंदर से, तो मुझे तो लगता है कि भाजपा चुनाव हार जाती
बिल्कुल।
है। हमारे आपके जैसे लोग ये देखने में नाकाम रहे कि भाई जाट वोट जा रहा है तो वोट आ कौन सा रहा है।
हुँ।
जाट वोट तो जाते हुए दिखा और गया भी काफी कुछ, लेकिन जो वोट आते हुए दिखा आ, आ रहा था, मतलब वो तो mayawati की वजह से आ रहा था।
है है, काफ़ी है।
अभी 2024 में फिर से mayawati पे भरोसा है,
हाँ, सारा। हाँ। <chuckles> फिर अब देखिए ना uttar pradesh के मसले पर कांग्रेस के एक बड़ा धड़ा अभी भी वकालत कर रहा है कि समझौता Akhilesh Yadav की जगह mayawati से कर लिया जाए।
फिर वही बात है। हम्म।
मध्य प्रदेश में जो कांग्रेस के और अखिलेश के बीच में तकरार हुई उसके कारण ये भी है कि वो स अभी से दबाव बनाने की प्रैक्टिस कर रहे हैं दोनों एक-दूसरे के ऊपर।
नहीं, नहीं, ये ऐसा करेंगे तो ये सब लोग अपने पैरों में कुल्हाड़ी मारेंगे। इनको तो कोशिश ही करनी चाहिए किसी तरह mayawati को भी समझाएँ।
हम्म।
वो समझेंगी नहीं समझेंगी अलग बात है, लेकिन इनको कोशिश ही करनी चाहिए कि mayawati के ऊपर भी दबाव डालाएं, कहें, और उसके लिए कांग्रेस अगर विधानसभा चुनाव में ये तीन दिसंबर को अच्छा प्रदर्शन करती हुई दिखती है तो mayawati भी शायद अपनी रणनीति के ऊपर दोबारा सोचें। देखिए, mayawati ने इस बार अगर यही रवैया जारी रखा कि मैं किसी समझौता नहीं करूंगा, तो इसका मतलब होगी कि वो विपक्ष के साथ, वो, वो, वो भाजपा के साथ खड़ी। उससे mayawati की राजनीति के ऊपर बहुत बड़ा कुठाराघात होगा। लगातार उनका ग्राफ नीचे गिर रहा है, धीरे धीरे जो हाथ हिलाती है मंच पे खड़े होकर, तो हाथ को हिलते हुए देखने वाले लोग भी नहीं रहेंगे। और जो दलित पब्लिक है, दलित खासतौर से दलित ब्यूरोक्रेसी है, वो मुझे लगता है इसके बाद एक नए नेता की तलाश शुरू कर देगी। भाई बसपा के खिलाफ तो दलित ब्यूरोक्रेसी है, बसपा की जड़ में तो उसके बैकग्राउंड पृष्ठभूमि में तो दलित ब्यूरोक्रेसी है, इसको कांशीराम कहा करते थे बामसेफ के जरिए। तो जिस दिन उसको विश्वास हो गया कि अब mayawati उसकी नेता नहीं रही अन्य विभिन्न कारणों से, उसके बाद वो नए को, चंद्रशेखर रावण को आजमाएंगे, किसी और को आजमाएंगे, वो mayawati के पूरे पॉलिटिकल कैरियर के ऊपर एक स्थायी सवालिया निशान लग जाए।
बिल्कुल ठीक कह रहे हैं अभय जी, और बहुत बहुत शुक्रिया आपने इतना समय दिया हमें देश की राजनीति को समझाने के लिए, और आपसे बात करके हमें बहुत सारे नए नए बिंदुओं को भी पता चल जाता है। धन्यवाद आपका, शुक्रिया। तो ये थे अभय दुबे जी, और आप सुन रहे थे देश के राजनीतिक हालात। बहुत विस्तार के साथ वो समझा रहे थे कि भ्रष्टाचार का मुद्दा कितना प्रभावी है और कौन नेता, कौन सत्ता का नेता, कौन विपक्ष का नेता इसके घेरे में आ सकता है। मुझे जहाँ मुझे यकीन है कि ऐसे विद्वान पत्रकार की बात आपको पसंद आई होगी। अपनी राय से अवगत कराइएगा, चैनल को Subscribe करिएगा, ज्वाइन करिएगा। हमारे राज्यों के चैनल हैं 4PM UP, Bihar, Gujarat, Maharashtra, Rajasthan, Madhya Pradesh, इन्हें भी Subscribe करिएगा, अपना प्यार बनाए रखिएगा। शुक्रिया, थैंक यू.